हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पूरे फैक्ट के साथ मिलती है। तो जिसका डर था आखिरकार वही हुआ। जी हाँ, अमेरिका में मंदी आने का संकेत मिल गया है। पिछले दो क्वार्टर से, यानी कि पिछले छः महीने से जो अमेरिका की जो डीजीपी है, जीडीपी, वो नेगेटिव में जा रही है। पहले क्वार्टर में 1.6 परसेंट, लेकिन वो नेगेटिव में, और अब इस सेकेंड क्वार्टर में 0.9 परसेंट, यानी कि ये भी नेगेटिव में। तो पिछले छः महीने से अमेरिका की जो जीडीपी है वो नेगेटिव में जा रही है। और आपको तो पता ही होगा कि अमेरिका की जीडीपी दुनिया की सबसे बड़ी जीडीपी है। और जिस तरह से आपको पता है कि अमेरिका की सबसे बड़ी इकोनॉमी है पूरी दुनिया में, तो इसका जो ट्रेड है वो पूरी दुनिया से ही होता है। और अगर यहाँ पर मंदी आती है तो इसका असर पूरी दुनिया में देखने को मिलेगा, पूरी दुनिया में इसका असर देखने को मिलेगा, पूरी दुनिया में मंदी आ सकती है। इससे पहले सन 2008 में दुनिया भर में मंदी आई थी और इसकी शुरुआत भी अमेरिका से हुई थी। और अमेरिका से शुरुआत जब मंदी की हुई तो पूरी दुनिया में ही मंदी आ गई। और वहाँ की जो इससे जुड़ी हुई जो दूसरी इकोनॉमी थी, जैसे कि यूरोप की इकोनॉमी, वो सब नेगेटिव में चली गई और वहाँ पर भी मंदी आ गई। और इस बार भी हमें कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है, क्योंकि जो पिछले दो क्वार्टर हैं, उन दो क्वार्टर से यानी कि छः महीनों से अमेरिका की जो इकोनॉमी है वो नेगेटिव में जा रही है। तो ये बिल्कुल ही स्ट्रॉन्ग सिग्नल है कि अमेरिका में मंदी आ सकती है। और बहुत सारे अर्थशास्त्री भी इसके बारे में कह रहे हैं कि अब नहीं तो कल मंदी ज़रूर आएगी अमेरिका में। तो आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं कि क्या होगा यहाँ पर, किस तरह से जो अमेरिका की जो इकोनॉमी है वो श्रिंक कर रही है और इसका असर इंडिया के ऊपर किस तरह से होगा। आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम न्यूज़ आर्टिकल्स देख लेते हैं।
The Guardian, US economy shrink in second quarter signalling unofficial start of rain, यानी कि यहाँ पर सिग्नल दे दिया है कि Recession आने वाली है। लेकिन ये एक बैड न्यूज़ भी है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो मिड टर्म इलेक्शन होते हैं, जो हर दो साल में होते हैं, तो यहाँ पर उसके लिए एक टफ कंपटीशन बना दिया है बाइडेन के लिए। जीतना थोड़ा मुश्किल है उनका, लेकिन खैर ये तो पॉलिटिक्स की बात है, उसके ऊपर हम नहीं जाएंगे। तो 28 जुलाई का ये आर्टिकल है, तो हम देख लेते हैं कि हम इसकी बात क्यों कर रहे हैं। तो USA की जो इकोनॉमी वो लगातार दो क्वार्टर में नेगेटिव में चली गई है। अब भारत में ऐसा होता है कि जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च के बीच चलता है, लेकिन बाकी दुनिया के देशों में अलग फाइनेंशियल ईयर चलता है, अलग चलता है उनका 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक चलता है, यानी कि जो एक कैलेंडर ईयर होता है वही एक फाइनेंशियल ईयर भी होता है। यानी भारत को छोड़कर पूरी दुनिया में इवन फाइनेंशियल ईयर को फॉलो किया जाता है। तो अभी USA के दो क्वार्टर्स की इकोनॉमी का डेटा सामने आया है, जिसमें 1 जनवरी से 31 मार्च के बीच तो 1.6% की जीडीपी में डिक्लाइन देखने को मिला है। तो वहीं 1 अप्रैल से लेकर 30 जून के बीच के दूसरे क्वार्टर में 0.9% की जीडीपी में डिक्लाइन देखने को मिला है।
इसके बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि हाई इंटरेस्ट रेट, कर्ज लेना महंगा हो गया जिससे रियल इस्टेट मार्केट डाउन हो गई और इन्फ्लेशन भी राइज अप हो गया। तो मैं आपको एक ग्राफ दिखा देता हूँ कि किस तरह से इकोनॉमी वहाँ पर डाउन गई है। तो देखिए ये ग्राफ है जहाँ पर दिखा रहा है कि कहाँ कहाँ पर इकोनॉमी श्रिंक हुई है। तो देखिए जो 2019 था तो वहाँ से तो पॉजिटिविटी आ रही थी, 2019 के चारों क्वार्टर में ये इकोनॉमी उसकी बढ़ी है। लेकिन जो 2020 का जो दो क्वार्टर आए हैं वहाँ पर आया था कोविड नाइन्टीन का प्रकोप। तो शुरू में गिरावट हुई लगभग पाँच परसेंट की पहले क्वार्टर में, क्योंकि तब जो है मार्च में ही लगा था ना, तो दस दिन के अंदर ही वहाँ पर ऐसी सिचुएशन हो गई थी कि वो गिरावट में चली गई। लेकिन फिर जब दूसरा क्वार्टर आया तो उसके बाद 2020 के दूसरे क्वार्टर में यहाँ पर 30% से भी ज़्यादा इकोनॉमी गिरी। उसके बाद कम बैक किया और यहाँ पर लगभग 35% के लगभग इकोनॉमी ने रिकवर कर दिया। तो उसके बाद से लगातार रिकवर करती गई है और ये इकोनॉमी बढ़ती गई है। लेकिन पिछले दो क्वार्टर में ये डाउन गई है। पहले तो क्वार्टर 2022 के पहले क्वार्टर में तो 1.6% गिरी है, लेकिन उसके बाद दूसरे क्वार्टर में 2020 के 0.9% गिरी है। अभी फोरकास्ट पर नहीं जाएंगे, लेकिन ये जो गिरी है वो मैं बता रहा हूँ कि किस तरह से गिरी है। और एक इस तरह से भी ग्राफ होता है, तो यहाँ पर भी पता चलता है कि हाँ कि इकोनॉमी गिर रही है। हालांकि देखा जाए तो कुछ अर्थशास्त्री ये कह रहे हैं कि अमेरिका अब Recession में यानी कि मंदी में आ रहा है। और इकोनॉमिस्ट जेम्स नाइटली ने कहा है कि मंदी आना सिर्फ कुछ समय की बात है, मंदी आकर रहेगी, बस मंदी में कुछ समय ही बचा है हम, लेकिन मंदी ज़रूर आने वाली है। तो ये कहा है वहाँ के इकोनॉमिस्ट जेम्स नाइटली ने। लेकिन बहुत से अर्थशास्त्री ये मानते हैं कि मंदी नहीं आने वाली है, क्योंकि देखा जाए तो मंदी आने की जब कैलकुलेशन की जाती है तो बहुत सारी चीज़ों को देखा जाता है, जैसे कि इनकम, स्पेंड और एम्प्लॉयमेंट, और जीडीपी का डेटा भी तो बार बार रिवाइज़ किया जाता है। तो ऐसे में हम ये नहीं कह सकते हैं कि हम प्रॉपर मंदी आ गई है। अब देख लेते हैं कि रिपोर्ट में और क्या-क्या बातें सामने आई हैं। तो सबसे पहला आता है कंज्यूमर स्पेंडिंग। तो देखिए कंज्यूमर स्पेंडिंग सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है इकोनॉमी को। जितना लोग खर्च करेंगे मार्केट में उतनी ही मनी सर्कुलेट होगी, जो इकोनॉमी के लिए बेहद ज़रूरी है। और अमेरिका में जहां पर पिछले पाँच महीने में ये कंज्यूमर स्पेंडिंग डिक्लाइन कर रही थी, तो इस महीने सिर्फ वन परसेंट ही बढ़ी, जो सफिशेंट नहीं है। सर्विस सेक्टर में तो और ज़्यादा कुछ हुआ भी नहीं है ख़ास। और इसके अलावा होम कंस्ट्रक्शन भी डिक्लाइन हुआ है, जो चौदह परसेंट की एनुअल रेट से डिक्लाइन हुआ है। और इसकी वजह है महंगा लोन, क्योंकि लोन पर जो इंटरेस्ट रेट है वो वहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं।
लोगों को पहले के मुकाबले अब ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, जिससे लोगों ने लोन लेना ही कम कर दिया है, जो डायरेक्टली होम कंस्ट्रक्शन को इफ़ेक्ट करेगा और होम कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए एम्प्लॉयमेंट को भी इफ़ेक्ट करेगा, जैसे कि प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, राजमिस्त्री, पेंटर और मजदूर आदि। तो इनको काम मिलना बंद हो जाएगा, जो कहीं ना कहीं इकोनॉमी को इफ़ेक्ट ज़रूर करेगा। फिर आता है इन्वेंट्री। इसका मतलब है कि सामान जो या तो प्रोड्यूस हो चुका है या फिर इंपोर्ट हो चुका है, लेकिन वो बिका नहीं है, तो जो अनसोल्ड प्रोडक्ट है वो इन्वेंट्री में पड़े हुए हैं। और इसका मतलब ये भी है कि बहुत सारी कंपनियां जो सुपरमार्केट चलाती है, जैसे कि वॉलमार्ट और दूसरी कंपनियां, उन्होंने सामानों को गोदामों में भर रहे हैं, लेकिन बेहद ही स्लो स्पेस में, यानी कि जो इन्वेंट्री भरे होने के कारण वो अब और ज़्यादा सामान नहीं ले रहे हैं, क्योंकि उनकी तो इन्वेंट्री भरी हुई है, गोदाम भरे हुए हैं सामानों से, तो वो क्यों लेंगे। और इस चीज़ से सप्लायर और मैन्युफैक्चरर है उनका प्रोडक्शन हर्ट हो रहा है, जो डायरेक्टली जीडीपी को स्लो कर रहा है। इन्वेंट्री में पड़ा सामान दो परसेंट के रेट से ग्रो हो रहा है, तो ग्रो हो रहा है ना इन्वेंट्री, तो इससे मैन्युफैक्चरिंग तो इफेक्ट होगी। इसके अलावा बिजनेस कंस्ट्रक्शन जो 11.7% के रेट से डिक्लाइन हुई है, इसका में भी इकोनॉमी को डुबाने में सहायता की है, ये भी डुबा रही है। और इसके अलावा जो फेडरल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार है, उसने अपने खर्च में कट किया है, जो कि 3.2% के एनुअल बेसिस पर है। ऑयल महंगा हो रहा है और पैसा ऑयल के ज़रिए बाहर जा रहा है, और USA ने अपने स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व को बचा कर रखा था, अब वो उसको रिलीज़ कर रहा है। इसके अलावा गवर्नमेंट स्पेंडिंग कम हुई है, लेकिन मिलिट्री स्पेंडिंग 2.5% से बढ़ गई है, जो यहाँ पर यूक्रेन में जा रही है। यानी कि जो पैसा नॉर्मल इकोनॉमी में डालना चाहिए था वो मिलिट्री के पास जा रहा है, जिसमें इकोनॉमी का बैलेंस ही बिगड़ गया। इसके अलावा फाइनल सेल में भी कम हुई है, जो 0.3% के रेट से कम हुई है। तो ये सब इंडिकेटर्स हैं जिससे ये पता चलता है कि अमेरिका अभी संकट में है और आने वाले समय में अमेरिका में मंदी आ सकती है। जो अभी ऑफिशियली तो मंदी नहीं आई है क्योंकि कंफर्मेशन नहीं हुई है ना मंदी की, लेकिन मंदी का अनुमान लगाया जा रहा है कि अमेरिका में मंदी आएगी। और इसके अलावा बहुत सारे और भी इंडिकेटर्स हैं, जैसे कि यहाँ पर USA में जॉबलेस जो क्लेम है वो एक साल में सबसे ज़्यादा है, यानी कि लोग जो है अनएम्प्लॉयड है और उनको काम मिलना मुश्किल हो रहा है, यानी कि वो अब काम की तलाश में ज़्यादा हैं, काम को तलाश कर रहे हैं और उनको काम मिलना मुश्किल हो रहा है। और अगर उनको काम मिल जाएगा तो वो स्पेंडिंग ही करेंगे ना, तो वो स्पेंडिंग नहीं करेंगे तो इकोनॉमी तो स्लो डाउन हो जाएगी। और इसके अलावा जो सबसे बड़ी चीज़ अमेरिका ने की है वो है फेडरल रिजर्व रेट को बढ़ाना। ये चीज़ इंडिया को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगी। आप देख सकते हैं कि यूएस फेड ने वीक होती इकोनॉमी और इन्फ्लेशन को देखते हुए 75 बेसिस पॉइंट रेट बढ़ा दिया। 75 बेसिस पॉइंट, बेसिस पॉइंट यानी कि दशमलव के बाद की जो संख्या होती है उसको बेसिस पॉइंट कहते हैं, यानी कि 1.75% में 0.75% होता है, वो बेसिस पॉइंट होता है। ये एग्जांपल बता रहा हूँ। अब किसी को ये नहीं पता है कि यूएस फेडरल रिजर्व क्या होता है, तो मैं उसको बता दूं कि जिस तरह से भारत में इकोनॉमी, बैंकिंग और पैसे के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए रिजर्व बैंक है, ठीक उसी तरह से अमेरिका में यूएस फेडरल रिजर्व है, जिसे शॉर्ट में फेड भी कहते हैं। अब यूएस फेड ने 75 बेसिस पॉइंट का इंटरेस्ट रेट तो बढ़ाया है। इसका मतलब ये है कि अब मार्केट में पैसे के फ्लो कम होगा, जिससे जो कमोडिटी का प्राइस है उसको कहीं ना कहीं स्टेबल रखा जाएगा। क्योंकि देखा जाए तो अमेरिका में इस समय सबसे ज़्यादा महंगाई चल रही है। महंगाई ने पिछले 40 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो अगर सरकार इंटरेस्ट बढ़ा देगी तो इसका मतलब ये है कि मार्केट में पैसे का फ्लो कम होगा, जिससे महंगाई पर काबू पाया जा सकेगा। अब इससे अमेरिका में लोन लेने का महंगा हो जाएगा, लेकिन साथ में जो इन्वेस्टर्स हैं उनको ज़्यादा रिटर्न भी मिलेगा। ये चीज़ भारत के लिए काफ़ी सिरदर्द की बात है। तो जब भी यूएस फेड अपने रेट को बढ़ाता है तो जो इंटरेस्ट रेट का जो डिफरेंस इंडिया और अमेरिका का है वो काफ़ी कम हो जाता है, और इससे जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो इंडिया जैसे देश में इन्वेस्ट करने की जगह पर अमेरिका में इन्वेस्ट करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि अमेरिका जो है एक बहुत ही बड़ी इकोनॉमी है और स्टेबल इकोनॉमी है। और इससे ये होगा कि जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं वो अपना पैसा भारत से निकाल लेंगे और अमेरिका में इन्वेस्ट करेंगे। इससे भारत के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम आएगी। एक प्रॉब्लम तो ये होगी कि जब फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर भारत की मार्केट से पैसा निकालेंगे तो वो अपने साथ डॉलर लेकर जाएंगे, निकलेंगे यहाँ से, डॉलर निकालेंगे यहाँ से, जिससे डॉलर की जो डिमांड है वो बढ़ेगी और डिमांड बढ़ने से डॉलर मजबूत होगा। और इससे जब डॉलर मजबूत होगा तो कहीं ना कहीं रुपया तो कमज़ोर होगा ही, और रुपये के कमज़ोर हो जाने से देश का जो इम्पोर्ट है वो महंगा होता है, और ये चीज़ डायरेक्टली भारत के इन्फ्लेशन को बढ़ाएगी। यानी कि अमेरिका के इंटरेस्ट रेट पर भारत की जो महंगाई है उसमें उतार चढ़ाव देखना को मिलता है। और जब भारत में महंगाई भी बढ़ेगी इस चीज़ से और चीज़ों के दाम बढ़ेंगे, और भारत वैसे भी महंगाई से बहुत ज़्यादा परेशान है, तो ऐसे में भारत की परेशानी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और ऐसा नहीं है कि भारत की आरबीआई ये सब नहीं जानती है, बिल्कुल जानती है। आरबीआई भी अपने रेट को 35 से लेकर 50 बेसिस पॉइंट तक हाइक करेगी, करने वाली है, और ये सोच रही है हाइक करने को, ताकि आरबीआई अमेरिका और भारत के बीच का जो इंटरेस्ट रेट का जो डिफरेंस है वो बड़ा कर सके, ताकि जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं उनसे डॉलर को अट्रैक्ट किया जा सके और डॉलर को यहाँ पर इन्वेस्ट किया जा सके, और जो महंगाई बढ़ेगी उसको थोड़ा कंट्रोल भी किया जा सके। लेकिन यहाँ पर भारत का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो ज़्यादा जा रहा है, यानी कि भारत की तरफ से डॉलर बहुत ज़्यादा निकल रहा है और भारत को इस समय बहुत ज़्यादा डॉलर की ज़रूरत है, और वो दे सकते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स, क्योंकि इंडिया का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो गिर गया है, 7.5 बिलियन गिर गया है, और कहाँ पहुँच गया है 572 बिलियन डॉलर पर। जो एक समय में 640-650 बिलियन डॉलर होता था ना, वो अब 570 पे पहुंच गया है। आप देख सकते हैं कितना गिर गया है ये, आप देख सकते हैं कितना गिर गया है। सितंबर 2021 से लेकर अब तक इसमें 70 बिलियन डॉलर की कमी आ गई है। ये बहुत ज़्यादा कमी है। और ऐसी स्थिति में भारत को डॉलर की ज़रूरत है, और वो डॉलर कौन दे सकते हैं? Foreign portfolio investors. और अब फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर इंडिया से अपना पैसा निकाल कर अमेरिका में इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर जो फेडरल रिजर्व है उसने वहाँ पर इंटरेस्ट बढ़ा दिया है। तो ये चीज़ इंडिया को बहुत ज़्यादा हर्ट करेगी। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
आप मेरे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हो। आप सिंपली जाइए इंस्टाग्राम में और सर्च कीजिए I underscore Imran Siddiqui और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी सेम ही यूज़र नेम है, I underscore Imran Siddiqui. तो दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.